Hello mommies and daddies, welcome back to momcom India सर्दी जुकाम बहुत ही common problem है especially babies के पहले साल में क्योंकि उनकी immunity जो है वो बहुत weak होती है और viruses catch करना बहुत ही असान होता है especially winters में जब वो एक closed environment में रहते हैं सब कुछ बंद बंद रहता है और हर कोई almost सर्दी जुकाम से जुँझ रहा होता है या उससे बिमार होता है तो इसलिए infection catch करना बहुत असान है हम as parents ऐसे टाइम पर क्या कर सकते हैं बचों को थोड़ा सा help करने के लिए या थोड़ा सा ये time उनके लिए आसान बनाने के लिए वो हम आपको इस वीडियो में करके दिखाएंगे तो आईए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सबस्क्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को हिट करें रेगुलर अपडेट के लिए तीसरी और आखरी रेमेडी है जैफल, जैफल के बारे में हमने बहुत सबने ही सुना है उसके बेनेफिट के बारे में बट सिरफ एक चीज का दियान रहतना है कि ये रेमेडी अपलाई करती है बच्चों पे जो 6 महीने से उपर हैं जैसा कि मैंने अपने पहले वीडियो में पताया 6 महीने से कम के बच्चों को कुछ भी नहीं देना चाहिए except breast milk and formula ना पानी, ना कुछ जनम गुटी, ना कुछ और सिरफ formula या breast milk ही दे सकते हैं बट 6 महीने के बाद क्योंकि वैसे बच्चे solids भी शुरू कर देते हैं पानी भी शुरू कर देते हैं और उनका digestive system थोड़ा strong हो जाता है तो यह जो हम आपको remedy बता रहे हैं यह आप दे सकते हैं आप इसको daily base पे एक चमच 0.5 ml आपको देना होता है basically बेबी को इम्म्यूनिटी बढाने में भी बहुत हेल्प करता है इसके वैसे ही बहुत benefits है जब आप बच्चों के लिए dry food powder बनाते हो 6 months के बाद उसमें भी जैफल डाला जाता है क्योंकि उसके इतनी अच्छी properties होती है तो यह एक wonder remedy है पर 6 months से उपर के बच्चों को देना है दिन में एक बार देना है किसी भी टाइम पर दे सकते हो रात को सोने से पहले दोगे तो वो और भी अच्छा है बच्चों को नीन भी अच्छी आती है तो आप यह आराम से यूज कर सकते हो नाने के लिए हम यहाँ पर इंग्रीडियन्स रेडी कर लिये हैं, सबसे पहले हमें चाहिए एक सिल्वर्टा, जो कि धुला होना चाहिए, बिलकुल क्लीन होना चाहिए, उसके अलावा हमें चाहिए एक जैफल और बॉयल्ड पानी, बॉयल्ड पानी जो यहाँ पर है वो हल् इने सिल्वटे के उपर डाल लेंगे और फिर एक जैफल लेके उसका पेस्ट बनाना शुरू करेंगे बेसिकली आपने जैफल को यहां पर घिसना है पानी में दो मोशन में घिसना है एक है सर्कुलर मोशन और एक है टू एंट फ्रो मोशन यानि की आगे पीछे हम जो यह कर यहां पर हम जैफल का एक पेस्ट बना रहे हैं जो बेबी को दिन में एक बार दिया जाता है यह देखिए यह पूरा पेस्ट फॉर्म में आ रहा है जैफल को चारो तरफ से गुमाएं जैसे कि हमने बताया दोनों मोशन यूज करके पूरा का पूरा जैफल जो है अच्छी कॉंटिटी बेबी को ना दे तो यह देखिए यहां पर मेरी कॉंटिटी रेडी हो गई है मुझे इतनी छोटी कॉंटिटी 0.5 ml ही बेबी को देनी है इसको मैं थोड़ा सा पानी के साथ डालियूट कर लूँगी बिकाज यह काफी बतलब यह एक हॉट स्पाइस है बेसिकल और इसको सुखालो ताकि आप इसे अगले दिन भी यूज कर सकते हैं यह दुबारा री यूज हो सकता है अब बेबी के लिए इसे रेडी करने के लिए हम यहां पर इसे थोड़ा सा पानी के साथ डालियूट कर रहे हैं दुबारा याद रखिए कि पानी जो है वो बॉइल खुब आपको यह बनाने में भी easy लगा होगा इसमें भी 5 मिनिट से उपर नहीं लगना चाहिए और 0.5 ml मेजर करने के लिए हम आए पाल नॉमली हम जब बचों को दवाईया देते हैं उसमें dropper होता है तो dropper में आप मेजर कर सकते हो 0.5 ml कितना है और उसको पानी के साथ मि अबीर इसको almost daily basis पे अराम से पी लेता है in fact दुबारा देखता है कि मझे कुछ और मिलने वाला है तो I hope आपको यह तीनों remedies बहुत easy लगी होंगी 5-5 minute का preparation time है इनका और benefits बहुत सारे हैं सब कुछ भी इकठे करने की जरूतनी है जब जिसकी neat feel हो वो करो जैफल एक ऐसी महीने से उपर के बेबी को जरूर दो यह वैसे ही अच्छा पूरा body के लिए अच्छा रहेगा बट बाकी दोनों remedies आप तब ही उसकरो जब बेबी को genuinely सर्दी है या सर्दी की शिरुआत लग रही है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो like button पे जरूर click करो comment जरूर तो आपके पास बहुत अच्छा मुका है हमारा family member बनने का तो इसलिए लाल बटन पे जाके subscribe जरूर जरूर करो thank you so much for watching mom comment या बहुत जल्दी आप से बात करेंगे